गर सब्स्क्राइब करें स 然後 Técnical chanel को और प्रेस करें इस बैल आएकροन को ताकि आपको मिल सकें वीडियो की नोटिफेकीशन सब से पर हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स है अजके मारे वीडियो का topic है C members cinnamycks v20 drive का connection किस तरह किया जाता है यहूरों मुंसे इसको install करने के लिए हम उसे on off करने के लिए कौन से starter का connection करते है और उससे कौन सा wire हम short करते हैं drive को run करने के लिए हम हर चीज को step by step देखेगे तो वीडियो को last तक जरूर देखे क्योंकि सीमें से drive से related आपको जो भी doubt से हो सारे आज इसको install करते हैं कौन कौन से parameter हमें set करना होते है उसको पर हम पहले वीडियो बना चुक है यदि आप parameter settings related कोई वीडियो देखना चाहते है तो इसकी link हम देखेंगे तो इसके कौन कौन से parameter हमें सेट करना होता है जहां से आपको पता चल जाएगा कौन-कौन से पेरामेटर हमें सेट करना होते है उससे पहले हम देख लेते हैं कौन-कौन से टर्मिनल दिये गए है और इसके टर्मिनल का मतलब क्या होता है तो इसमें देखा जाए तो कोई भी ड्रावर में पावर टर्मिन और यह अर्फिंग के लिए पॉइंट है, आप ड्राइव को जब भी इंस्ट्रॉल करें तो अर्फिंग जरूर दे, अर्फिंग प्रॉपर होना चाहिए नहीं तो आपके ड्राइव और भी सकती है, जब भी आप कोई भी ड्राइव इंस्ट्रॉल करें तो अर्फिंग पहले यहां से हम लाएगे RYB और लेजाके भी से जी पावर वाइडिंग गर्फावर होती है यहां से में MCP से कोई भी पी 3 फेज लाएगे RYB और हमारी मोटर को ड्रायव को दे दे गैंगे और यहां से हम आर्पुट लेके हमारी मोटर को can यहका संनुकित आपक क्यों में से करसे यह बग्य नियुक्त ओर आरं फंल कि सिंपल होग कहया कि है और अपकर आर्थिंग कभी यहां। इसकी पऐर टर्मिनल से समझे को ऩा क्या है। इसली फleich के लिए 10V, A1 को 0V यह फिर में पोटमेंट को सै उपड़ता है जो उसका output होता है, हम यहां पर connect करते है, AL1 में, और जो potentiometer का 0 होता है, उसे हम यहां पर connect करते है, negative में, 0V में, तो friends, यह आप potentiometer से drive को run करना चाहते हैं, तो potentiometer को आप generally 10V AL1 और 0V में connect करें, तो यह है, तो इसमें, पर फंक्षन होते हैं, but हमें जसे run करना है, तो रन करने के लिए कौन-कौन से connection करना होते है, यहां देखना है, यहां पर पोटentiometer से नहीं run करना चाहते हैं, तो कोई बात नहीं, जस्त यह point को short कर दीगे है, पर आपके drive रन होगी, फ्रेंज से यह तो ह अब इसमें रन कमांड के यो वायर देखे जाए जो इसके एंसी उस्वाली होता है तो उसके लिए हमें क्या करना हुआ 24 वोल्ट को और यदि आप फॉर्वर्ड रोटेशन चाहते हैं तो फॉर्वर्ड रोटेशन के लिए आप DL1 को फॉर्ड्स यह इसका स्टार है हमें इस रोटेशन चाहते हैं तो उसे DL2 से शॉर्ट करेगे तो फॉर्वर्ड रोटेशन चाहते हैं तो इस तरह देखा जाए तो जिस तरह हम मित्सुबिशी ड्राइव में S1, S2, S3 शॉर्ट करते हैं उसके लिए यहाँ पर हमें default शॉर्ट करने के लिए D1C और 0V को शॉर्ट क करते हैं हम सिमेंस ड्राइव में 0V और D1C को default शॉर्ट करते हैं और यह चाहते हैं कि हमारे ड्राइव को साथ किसी और चीज को कंट्रोल कर सके तो इसके लिए यहाँ यहाँ पर रिले के लिए पॉइंट्स होता है यह एन से पॉइंट्स होता है और यह कॉमन रहता है तो आप ड्राइव में साथ किसी चीज को कंट्रोल करना चाहते हैं तो यहाँ से आसन इसे कर सकते हैं तो फेंट्स अम सिमेंस ड्राइव को यहाँ करना चाहते हैं तो हमें इतना ही कनेक्शन करना होते हैं सबसे पहले तो पोटेंशियमिटर का कनेक्शन यहाँ पर करेगे यह जो रन कमांड के वायर हो तो 24V को D1C से शॉर्ट करेंगे रिले के तवारा और D1C से 0V को शॉर्ट करेंगे वेसे तो ड्राइव में काई फंक्शन्स होता है जस्ते ही सिंपल रन करना चाहते है इस तरह वासनी से रन कर सकते है विक बदेख लेते हैं इसका सिंपल कनेक्शन हुआ है रिले के तरह बना है विसे पर देख लिए से किस तरह पॉइंग शॉर्ट कीया गया है फ्रेंड से यह स्टार्टर का कनेक्शन जस्ट अमने यहां पर दिखाया है स्टार्टर के इस तरवाने थोड़ा यह समझ लेते हैं यह फेस दोर न्यूटर सिंगल फेस सप्लाय है अमने इस रिले को ऑप्रेट की यह है 11 पिन का मरपास एक रिले है यह 11 पिन का बेस है रिले का और यह उसका टॉप है इसको पर हम पहले वीडियो बनाए जस्ट इसमें जादा टाइम ने लेते हैं तो फेस्ट आमने क्या किये है इससे होल्ड करवाना है जिससे हम डिवल स्टर्टर कॉंटिक्टर से बनाते है उससे दर हमने यहां पर रियले से बना है फएस अपला यह यहीं एक इसटकंदu को कर तो दॉट्र थे रिया और 700 मुर्ण के इसको बाताइन सीघ्राज के ऑइन लेमिते डिकनर निगए यहां पे बिय् ingredience कर वासें पिए व्याल्ड फ़टर प्राइब होगा प्रैल कुल छांज कर लिए कि रृट्ट हो तो फेक्क वीडियो यहां अर्व différence, दीक में भातुब लिए नमबर निरा वाल मूं संतर्ट के लिए घ्ट का मड़ करकते हैं हमने इस वीटियो में 9 और 11 को यूज किया है तो फिर दो 24 वोल्ट का जो एक वायर आ रहा है उसे हम ले जाके रिले के 9 नंबर में दे देगे और इसे 11 नंबर से निकालके कि देवन में कनेक्ट कर देगे तो इस तरह हमारी ड्राइव जब भी रिले ओपरेट होगा तो ड्राइव हमारी ओन हो जाएगी इस तरह हम स्टार्ट का कनेक्शन हमने किया तो देखेगे कि रूपर कनेक्शन होगया है कि रूपर समझाहा था एक ब़ाद एक बार कनेक्शन हम देख लेएं किस तरह कोन कोन से खनेक्शन हमने कहां पे कीए है कौन सा parliament करना है इसका लावा को install कर त्यृता है करना होते हैं इसका जाल वक्तने लेते हुए हम समाझ यह ते क्हां प проблем सर इसको डूसे ँसके टर्मिनल है वहां समझ लेते ほे इसको पर जो 10 नमबर यहां पर है जो आपने ड्रोइंग आपको पहले दिखाए थी तो पोटेंशियमेटर के चनेक्शन करने के लिए जिस तरह आपने ड्रोइंग में दिखाए था 10V, A1 और 0V को हमने यहां पर शॉट किया है जो पोटेंशियमेटर है हमारा इसके तीन वायर को हमने यहां पर कनेक्ट किये है इसके अलावा यहां रून कमांड के यह वायर होते है यहां इसे फरवर्ड रोटेशन चाहते है यहां पर यहां पर हमने 24V को और D1C को शॉट किया है यदि आप इसको रिवर्स में रोटेशन करना चाहते है तो आप D1C को शॉट कर सकते हैं यहां इसे हमने इस रिले के तुरू शॉट किया है जिसे हमने स्टार्टर बनाया है मोटर को रन करने के लिए और जिस तरह हम मिट्समिशे ट्राइव में जो S1 S2 S3 को शॉट करते है डिफाल्ट कनेक्शन के लिए उसे तरह इसमें हमने 0V को और D1C को शॉट किया है डिफाल्ट के लिए तो यह तो हमने इसे शॉट किया है और connection पूरी तरह बनाया है और अन्य पेरामिटर को चीज को ड्राइव के साथ ओन उफ करना चाहते हैं तो उसका कनेक्शन यहां पर कर सकते हैं और का घलन का स्बस्क्व कर दिखा 오른 department का चुकंच और बने तर Kell choses दॉब से नहीं करते हैं इसे एक बार on करके दिख लेते हैं किस तरह यह on हो रहा है फ्रेंस यह starter है यह stop push button है और यह start push button है जैसे हम start push button को press करेगे हमारी drive run करेगे चलिए friends start कर लेते हैं एक बार इसे फ्रेंस एक बार इसे run कर लेते हैं वैसे थे starter को पर हम पहले वीडियो बना चुके है तो एक बर से जस्ट रं कर लेते हैं, स्टार्टर से किस तरह ओन हो रही है, जैसे हम इस स्टार्ट पुछ बटन को प्रेस करेंगे, तो रिले में होल्डाउन दिया हुआ है, उस हमारा रिले पर्मनेंट हो जाएवा, रिले के होल्ड होने से हमारी जो यह पॉइंट है, यह अ इस से कुछ सीखना है, तो आप उस विडियो को देख लिए, पोटिंटियमिटर का करेंशन किस तरह कहा है, तो इस वीडियो को देख लिए पॉटेज, को पे नहीं हो इसका चोछ दो किजा हो, तो इसका विडियो की लिंक भी अमने देश्रिप्छन में दिये है, वहां से वीडियो देख लीजिए, इस तरह हम किसी भी ट्राइव को फिल्डप इंस्टॉल करके कनेक्शन कर सकते हैं, आज के लिए इतना ही, I hope आपको हमारे वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो कैसा लाए, कमेंट समझारो, इस वीडियो से रेलेटेड यो भी आपके डावर्स हो, वो कमेंट समझारो, पुछें, हम पुरी कोशिश करेंगे, इसका जवाब दे सकें, तो फ्रेंट्स आज के लिए इतना ही, ठेंक्स फ्रेंट्स